दोस्तों, हम और आप सभी जानते हैं कि भारत एक कृषि प्रधान देश है, यानी कि यहाँ की इकोनॉमी agriculture पर चलती है। लगभग 70 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो गाँवों में रहती है और डायरेक्टली और इनडायरेक्टली agriculture पर डिपेंड होती है। अब यदि किसानों को उनकी फसल का उचित दाम मिले उन तो किसानों का डेवलपमेंट होना स्वाभाविक है। अब उचित दाम का मतलब क्या है? उचित दाम का मतलब वो एमआरपी नहीं है, मैं कोई पॉलिटिकली यहाँ पर बात नहीं करने जा रहा हूँ। उचित दाम कब मिलेगा? जब उन्हें उचित मार्केट मिलेगी, उन्हें एक ऐसी मार्केट मिले जहाँ पर उनके प्रोडक्ट्स की डिमांड हो, जहाँ पर लोग जाने कि हाँ ये प्रोडक्ट इस पर्टिकुलर गाँव का है। दोस्तों, इसी बात को लेकर के सरकार ने एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया है और इस इनिशिएटिव के बाद हम यह कह सकते हैं कि भारत की फसलें अब विदेशों में भी धूम मचाने जा रही हैं। वो कैसे, वो क्या इनिशिएटिव है, इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, हमारे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब करें और हाँ, लाइक का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, मैं आपसे अगर एक क्वेश्चन पूछूँ कि भारत में चाय कहाँ की फेमस है, आप भी चाय पीते हैं, चाय कहाँ की फेमस है, तो आप तुरंत एक जवाब देंगे कि जी चाय तो फेमस है आसाम की। अगर मैं ये पूछूँ कि चाय आसाम प्रदेश की फेमस है, बिल्कुल ठीक बात है, आसाम की चाय हर कोई जानता है, लेकिन क्या आप किसी पर्टिकुलर शहर का नाम बता सकते हैं जिस से रिलेटेड है चाय, या चाय का नाम फेमस है उस शहर के कारण? जी हाँ, बिल्कुल सही आपने कहा, दार्जिलिंग चाय। आप कहेंगे सर दार्जिलिंग की चाय सबसे बेस्ट चाय होती है। तो अब दार्जिलिंग एक शहर है, एक छोटा टाउन है, लेकिन वहाँ पर चाय की क्वालिटी इतनी अच्छी है कि वो दार्जिलिंग चाय के नाम से जानी जाती है। यदि बड़े प्रोस्पेक्टिव में देखें तो आसाम एक स्टेट की चाय कही जाती है। तो इसी प्रकार हमारे देश में बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं, बहुत सारे ऐसे सिटीज हैं, बहुत सारे ऐसे गाँव हैं जिनकी अपनी अपनी फसलें हैं और एक अलग क्वालिटी रखती है। जैसे प्याज की बात करें तो प्याज सभी हिंदुस्तान में सभी जगह पर होती है, लेकिन फेमस कहाँ की है? नासिक की, नासिक की प्याज। तो दोस्तों, इसी के रिगार्डिंग ही सरकार एक नया इनिशिएटिव ले रही है। इनिशिएटिव क्या है? Centre focuses on promoting export of GI tags agriculture products, यानी सरकार अब फोकस कर रही है जीआई टैग्ड agriculture products की। अब आप कहेंगे साहब ये जीआई टैग क्या है? बिल्कुल सही है आपका कि जीआई टैग्ड क्या होता है। जीआई टैग्ड का मतलब होता है सर कि एक ज्योग्राफिकल कि indication is the name or sign used on certain products which correspondent to a specific geographical location or origin. For example, a town, region or country. तो यानी कि सरकार अब क्या करेगी कि हर प्रोडक्ट की एक ज्योग्राफिकल इंडिकेशन देगी, उसकी एक आइडेंटिफिकेशन देगी कि भाई ये प्रोडक्ट पर्टिकुलरली इस शहर से रिलेटेड है, इस टाउन से रिलेटेड है या इस रीजन से रिलेटेड है, और वो उस प्रोडक्ट को उस टाउन के साथ, उस रीजन के साथ या उस कंट्री के साथ, कंट्री तो चलिए हिंदुस्तान है, तो उस स्टेट के साथ वो उस प्रोडक्ट को Export करने का प्लान कर रही है। In a bid to promote export of locally sourced GI tagged agriculture products, center has been striving to identify new products and new export destination. तो सरकार क्या कर रही है कि जीआई टैग देगी कि भाई जैसे अभी हमने आपको कहा कि भाई दार्जिलिंग की चाय, तो अगर चाय अगर दार्जिलिंग शहर की है तो उसको एक स्पेसिफिक नाम दिया जाएगा, उसको एक टैग दिया गया, एक उसको आइडेंटिफिकेशन दी गई ज्योग्राफिकली कि भाई इस पर्टिकुलर एरिया की ये चाय है। तो इस प्रकार जो जीआई टैग होगा तो उससे उस टाउन का, उस विलेज का या उस स्टेट का की पॉपुलैरिटी बढ़ेगी कि ये हम जो प्रोडक्ट खरीद रहे हैं वो इस पर्टिकुलर एरिया का प्रोडक्ट खरीद रहे हैं। जैसे कि while Darjeeling tea and basmati rice are two popular GI tagged agriculture products of India. आप जानते हैं कि सबसे ज्यादा जो Export होता है वो बासमती राइस होता है। ये हमारे already GI tagged agriculture products हैं और पूरे वर्ल्ड में फैले हुए हैं। There is a host of GI tagged products in various corners of the country which have nice but loyal customer and need to be marketed properly to reach more potential buyers. तो जैसा मैंने आपसे कहा कि देखिए आपको अच्छे रेट कब मिलेंगे जब आपके बायर्स ज्यादा होंगे। बायर्स कब ज्यादा होंगे? जब आप उसे लोकल से वोकल करेंगे, जब आप उसे अपने एरिया से निकाल करके पूरे दुनिया में आप उसे फैलाएँगे, तो आपके बायर्स पूरी दुनिया से आएँगे और जब बायर्स पूरी दुनिया से आएँगे डिमांड बढ़ेगी तो प्राइस अपने आप बढ़ेगा। तो in the line of honourable prime honourable prime minister's call for Vocalforlocal and atamnirbharbharat, the central through Agriculture and Processed Food Export Development Authority. दोस्तों एक Agriculture and Processed Food Export Development Authority है जिसे हम अपेडा बोलते हैं, उसके थ्रू सरकार इसे वोकल को Vocalforlocal या आप इसे atamnirbharbharat की तरफ बढ़ता हुआ एक कदम मान सकते हैं। तो इसमें सरकार कर क्या रही है? इसमें सरकार अभी क्या कर रही है कि जो आपके प्रोडक्ट्स हैं, लोकल प्रोडक्ट्स हैं, जिनकी मार्केट में डिमांड है, जिनकी लोकल के अंदर तो बहुत वैल्यू है, हिंदुस्तान में तो लोग उसको जानते हैं, पहचानते हैं, पसंद करते हैं, लेकिन विदेशों में उनकी अभी कोई डिमांड नहीं है, या विदेशों में लोग उसे उस पर्टिकुलर नाम के साथ नहीं जानते, वो नहीं जानते कि ये पर्टिकुलरली इस पर्टिकुलर एरिया का है। जैसे चाय है, दार्जिलिंग की चाय तो ऑब्वियस सी बात है कि विदेशों में फेमस, अच्छा दार्जिलिंग की चाय है तो मतलब अच्छी क्वालिटी की चाय होगी, या बासमती चावल है तो जरूर वो अच्छी क्वालिटी का चावल होगा। इसी प्रकार से वो जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट है, जो आपके लोकल प्रोडक्ट्स हैं, उनको एक्सपोर्ट करने का ट्रायल शुरू कर रही है। जैसे कि काला नमक राइस, नागा मिर्ची, आसाम काजी नेमू, बेंगलोर रोज ओनियन, नागपुर के ऑरेंज। तो इस प्रकार GI varieties of mangoes, GI tag shahi लीची, भालिया वीट, मदुरई मल्ली, तो मदुरई की एक आइटम हो गया। तो इस प्रकार ये कुछ आइटम्स हैं जिनको सरकार अब प्रमोट कर रही है, विदेशों में भेज रही है ट्रायल के तौर पर। ट्रायल के तौर पर मतलब कि वो अभी उनके सैंपल्स भेज रही है विदेशों में एपेडा के थ्रू कि भाई आप इन प्रोडक्ट्स को देखिए, चेक कीजिए, और साथ ही वो उनके नाम के साथ, जैसे आप देखिए ना कि आ, भालिया वीट या नागपुर ऑरेंज, ऑरेंज पूरे हिंदुस्तान में बनते हैं, लेकिन अब वो सिर्फ नागपुर के ऑरेंज को एक्सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि नागपुर के नाम के साथ वो ऑरेंज एक्सपोर्ट हो ज्यादा से ज्यादा। जलगांव बनाना, तो जलगांव के बनाना, बनाना हिंदुस्तान में काफी जगह पर होते हैं, लेकिन वो जलगांव के साथ जाएंगे, तो जीआई टैग हो गया आपका जलगांव। तो दोस्तों इस प्रकार सरकार की कोशिश है कि प्रोडक्ट्स को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाया जाए, पूरे दुनिया में उसको फैलाया जाए। और as on date there are 417, 417 registered GI products and around 100 GI tagged products are promoted by APEDA scheduled product. तो अभी हिंदुस्तान में टोटल 417 जीआई टैग्ड प्रोडक्ट हो गए हैं, जिसमें से 100 को एपेडा प्रमोट कर रही है। अभी वो कर क्या रही है, जैसे मैंने आपको बताया कि वो अभी एक्सपोर्ट कर रही है ट्रायल बेसिस पर कुछ आइटम्स, कुछ मेट्रिक टन्स, कुछ केजी वो भेजती है विदेशों में। बड़े-बड़े जो इंपोर्टर्स या बड़े-बड़े जो सप्लायर्स हैं उन पर्टिकुलर कंट्री के, उनको भेजती है कि भाई ये सैंपल्स हैं, आप इस सैंपल्स को देखिए, पसंद कीजिए और आप हमें ऑर्डर कीजिए। दोस्तों आप भी एपेडा की साइट पर जा करके चेक कर सकते हैं कि वो कौन-कौन से 100 प्रोडक्ट्स हैं, और आपके भी यदि लोकल एरिया का कोई प्रोडक्ट है जो कि बहुत फेमस है, आप समझते हैं कि यह पूरी दुनिया में भी फेमस हो सकता है, तो आप एपेडा के साथ संपर्क कर सकते हैं, वो आपकी पूरी हेल्प जरूर करेंगे। दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब मत भूलिएगा, और यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।